सब्सक्राइब करें शहर कटिंग एंड स्टिचिंग को और क्लिक करें बेल आइकन पर।
हेलो फ्रेंड्स, ये मैंने 4 इंच की mohri ले ली है, दोनों साइडों में एक दो दो लहरें बना ली हैं। तो इसको हम नापेंगे, जो इसका बीच वाला हिस्सा ये आ रहा है 3 इंच, 3 इंच का आधा होता है 1.5 इंच, 1.5 इंच पर आपको मार्किंग करना है और इन सभी निशानों को बिल्कुल स्ट्रेट कर लेना है इंच टेप की हेल्प से और हल्का हल्का चौक चलाते हुए। तो चलिए सबसे पहले स्ट्रेट सिलाई लगा लेंगे। लग चुकी है सिलाई। तो अब आपको यहाँ पर देखिए इस तरीके से लहर का आकार बना देना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, दोनों साइड हम आमने सामने इनके, और इस पर भी सिलाई लगा लेंगे। बहुत ईजी तरीके से सिलाई लग जाती है फ्रेंड्स इन लहरों पर। आपके पास लहर बनानी नहीं आती तो आप चौक की हेल्प से बना लें। तो फ्रेंड्स ये लग चुकी है सिलाई। तो अब इसको हम नापेंगे, जो गुलाई है अंदर की ये आ रही है 3 इंच, 3 इंच का आधा होता है 1.5 इंच। तो सभी गोलाइयों के अंदर 1.5-1.5 इंच पर निशान लगाते हुए यहाँ पर अपना डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से हम 3 बलून बनाएंगे, यानी कि अपने एक छोटा सा फ्लावर। दूसरी साइड में भी इसी तरीके से बना देंगे और यहाँ पर भी इसी तरीके से बना देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए सबसे पहले अपने फ्लावर को ही कंप्लीट कर लेते हैं। फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और आपको मेरा प्यारा सा mohri design पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ईजी तरीके से बनकर ये डिज़ाइन तैयार हो जाता है। और मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये Beautifull mohri design कैसा लगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी तरीके से बनकर कंप्लीट हो चुका है डिज़ाइन। तो इस तरह से आएंगे सभी फ्लावर्स। तो इनके नीचे आपको इस तरीके से मार्किंग करनी है और यहाँ पर इस तरीके से ट्रायंगल शेप बना देनी है और इन बीच में एक पत्ती का आकार बना देना है। तो चलिए अपने इस ट्रायंगल को भी बना लेते हैं। इस पर भी बहुत ईजी तरीके से लग जाती है सिलाई। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देखिए यहीं से अपनी सिलाई को बैक करते हुए चलते हैं पत्ती की ओर। तो इसी तरीके से हम अपनी इस पत्ती को भी बना लेंगे। पत्ती हमने गुलाई वाली पत्ती नहीं बनानी है, थोड़ी ट्रायंगल शेप में तिरछी बनानी है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके अंदर एक सिलाई और लगा लेंगे ताकि हमारी पत्ती जो है और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल नज़र आए। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलते हैं सेकंड फ्लावर की ओर। तो देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरह से आएगा ये फ्लावर। सभी फ्लावर बनकर कंप्लीट है। अब आपको चौक की हेल्प से इस तरीके से स्ट्रेट लाइन बना देनी होंगी और इसके अंदर सिलाइयाँ इसके अंदर लहरें बना लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इस तरीके से मैं दोनों साइडों में लहरें बना लूँगी। बहुत इजी तरीके से बन जाती हैं लहरें। तो देखिए फ्रेंड्स कितने इजी तरीके से कितना प्यारा mohri design बनकर कंप्लीट। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें।